Hi guys, welcome to our channel, myself is Manjeet Yadav. तो आज से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ पॉलिटेक्निक के सब्जेक्ट, और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा applied mechanics. तो applied mechanics में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस सब्जेक्ट में हमें कौन-कौन से चैप्टर को पढ़ना है, यानी सिलेबस की हम बात करेंगे। सबसे पहले applied mechanics में सिलेबस की बात करेंगे। इसको हिंदी में बोलते हैं अनुप्रयुक्त यांत्रिकी। आज बस जस्ट एक नोटिफिकेशन देने में आया हूँ सिलेबस के साथ कि अब इस चैनल के माध्यम से आपको पॉलिटेक्निक के सब्जेक्ट, ख़ास तौर पे जो सिविल के सब्जेक्ट हैं, सिविल डिपार्टमेंट के जितने भी सब्जेक्ट हैं जो कि आपके इवन सेमेस्टर में चलाए जा रहे हैं, उनके हर एक सब्जेक्ट के वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट आप तक पहुंचाऊंगा मैं। और अभी जो मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, ये तो applied mechanics का मैं सिलेबस की बात कर रहा हूं। वैसे अगर आप जो है थर्ड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर या सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो मैं आपको बता दूं कि अभी मैं आज से ही स्टार्ट कर रहा हूं। आज हर एक सब्जेक्ट का सिलेबस ही बताऊंगा पहले, उसके बाद कल से जो है इनके चैप्टर चालू हो जाएंगे। तो सबसे पहले एस्टिमेटिंग, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन, जिसका नाम है quantity surveying and valuation subject, यानी थर्ड जो सिक्स सेमेस्टर में उसे स्टार्ट करेंगे, और स्टील स्ट्रक्चर जो कि सिक्स सेमेस्टर में है। उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर की बात करें तो उसमें डिज़ाइन ऑफ आरसीसी जो कि काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है। तो इन जो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है इनको हम पहले कवर करूंगा। और फर्स्ट ईयर के लिए यानी सेकंड सेमेस्टर के लिए अगर बात करूं मैं तो applied mechanics and mathematics second, math second और applied mechanics ये दो सब्जेक्ट हैं जो कि न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है, तो इसको भी मैं कवर करूंगा। यानी फ्री ऑफ कॉस्ट, आपसे कोई चार्ज नहीं लेंगे और पूरा कंप्लीट वीडियो आपको मिलेगा इस चैनल के माध्यम से, दोनों भाषा में, यानी बाइलैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही। चलिए सिलेबस की बात करते हैं। applied mechanics में अकॉर्डिंग टू सिलेबस बोर्ड के हिसाब से देखा जाए तो इसमें केवल आपको छः चैप्टर पढ़ना है, बस केवल छः चैप्टर पढ़ना है। पहला चैप्टर है आपका इंट्रोडक्शन, पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन, परिचय। इंट्रोडक्शन में हम लोग पढ़ेंगे mechanics क्या होता है, applied mechanics क्या है, इंजीनियरिंग में इसका क्या यूज होता है, इससे रिलेटेड जो भी है वो सब हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। बाकी डिटेल्स जब मैं चैप्टर स्टार्ट कर दूंगा उसमें सब बताऊंगा, अभी केवल चैप्टर के नाम। तो इंट्रोडक्शन के बाद सेकेंड चैप्टर है आपका लॉज ऑफ फोर्सेस।
बलों के नियम, बलों के नियम, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड चैप्टर है आपका वो है मूवमेंट, मूवमेंट। फोर्थ चैप्टर में पढ़ेंगे फ्रिक्शन, फ्रिक्शन यानी घर्षण। फिफ्थ चैप्टर में centre of gravity, centre of gravity गुरुत्व केंद्र। एंड लास्ट चैप्टर है आपका सिंपल मशीन, सरल मशीन। केवल यही छह चैप्टर आपको पढ़ना है, ठीक है। इन छह चैप्टर के जितने भी थ्योरी या न्यूमेरिकल होगा उन सभी को हम लोग स्टडी करेंगे। छह के छह चैप्टर, सभी चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हर एक चैप्टर से एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसा ये नहीं है कि कोई भी चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, छह के छह चैप्टर, सारे के सारे चैप्टर आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इनके अंदर हमें क्या पढ़ना है वो जब मैं चैप्टर स्टार्ट करूंगा तो उसमें सबसे पहला जो लेक्चर होगा स्टार्टिंग में, उसी में मैं बता दूंगा कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या कवर करना है, ठीक है। फिलहाल आज हमें बस इतना ही नोटिफिकेशन देना था आपको कि आज से अब मैकेनिक्स हमने चालू कर दिया है। अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो applied mechanics एंड मैथमेटिक्स दोनों सब्जेक्ट का कंप्लीट वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से मैं आप तक पहुंचाऊंगा, ठीक है। अगर आप लोग नए आए हुए हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपलोडिंग जो होगा आपके पास उसका नोटिफिकेशन आता रहेगा। मेरा यही कोशिश रहेगा कि सिंपल से सिंपल शब्दों में आपको पूरा अच्छे तरीके से समझाना और ज़्यादा से ज़्यादा जितने प्रॉब्लम्स आपके होंगे, न्यूमेरिकल्स होंगे, उसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। ओके।